असलाम वालेकुम बाबाजी नहीं मैंदर साहब नमस्कार यूनिफेकेशन तिवी के सभी में मेरा भूबी मेरा नमस्कार बाबाजी आज मेरा एक नुस्का है आपके लिए और आपके हकीम लोगों के लिए जो बहुत कान के चीज है हो है गंधक के एहमर खुराकी और पुसाकी और इससे आगे कीमियागर हजरात भी काम ले सकते हैं तो नुस्का इस तरह है कि एक पाव नमक लहौरी और एक पाव नुसादर तोनों को खरल करके टिलकम पाउडर कर लें और इसके दर्मियान पचास ग्राम गंधक रखके मजबूत कप्रमट्ची करके इसको एक मन की याग दें सुर्ख रंकी कबूतर के खून की तरह लाल गंधक मिलेगी जो पूल तरह काई मुननार होगी जो मर्जी इससे काम ले ले खूराकी ये मुसफ़े खूने अमराजी खभीता पे बेहतर काम करती है और कीमियागर भाईयों के लिए तोफ़ा है इससे जो भी काम ले न चाहिए ले सकते हैं इस गंदक की एक चैल मैं बता देता हूँ एक तोला मुसफ़ा सिक्का एक तोला मुसफ़ा पारा दोनों को छलबंद करें और ये दो तोले गंधा को उसमें खरल करें अंडे की सफेदी से खरल करके टिक्की बनाके खुसक करके इसको हीरा कसिस एक पाव में रखके इसको पांच से दस किलो की आग दें यहां पर यह सुर्ख रंग की गिरा मिलेगी कुस्ता जो रती तोला के साब से काम करती है जिन भाई लोगों के काम आ सके नुसका तो अपना काम ले लें उसे साब से कीमियागर लोग और मेरे हक में दुवा कर दें बाबा जी यह नुसका आप के लिए मेरी दब से तोफ़ा है दीपक कुमार कानपुर इंडिया से और मेरा मॉइल नम्मर है अगर नुसके में कहीं कोई चीज समझ मिना है तो आप मुझे बोल करके पहुछ सकते हैं कि ले यह कर दो सकते हैं